दोस्तों ये है calcium carbide, जो कि दिखने में तो चूने के पत्थर जैसा होता है, लेकिन जब हम इसे पानी के अंदर डालते हैं तो ये एक फ्लेमेबल गैस जनरेट करता है। देखो, मैंने एक छोटा सा टुकड़ा लिया और मैं इसे पानी के अंदर डाल रहा हूँ। अब इसके अंदर से गैस बनना चालू हो चुका है। आप भी देखिए, ये जो बुलबुले हैं ये acetylene gas के हैं जो कि इसके अंदर जनरेट हो रही है, और ये गैस बहुत ज़्यादा फ्लेमेबल भी होती है और एक्सप्लोसिव भी होती है। देखो तो यार, इसका आज हमारे वीडियो के अंदर क्या काम है? इसका काम यह है कि आज हम इससे बनाने वाले हैं एक गैस लैंप, जो कि acetylene gas lamp होगा। ये जो आप देख रहे हो लैंप, इसी तरीके का लैंप होगा, लेकिन इसको बनाने का तरीका अलग है और इसका बनाने का तरीका अलग है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपेंद्र और आप देख रहे हैं जस्ट tryout चैनल को, जहां पर मैं हमेशा कुछ ना कुछ अमेजिंग ट्राई करता रहता हूं। और आज भी ट्राई कर रहा हूं एक carbide lamp का, जो कि बहुत ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, carbide candle बनाने के लिए मुझे कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी, जैसे एक जार जिसके ऊपर एक छेद होगा, दूसरा होगा एल्युमिनियम फॉइल, ठीक है। इसके बाद हमें ज़रूरत होगी एक फोम की। इसका बस हमें छोटा सा टुकड़ा ही चाहिए होगा, ज़्यादा नहीं चाहिए होगा बस। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मुझे एल्युमिनियम फॉइल का कुछ टुकड़ा लेना होगा, थोड़ा सा। इस एल्युमिनियम फॉइल को मुझे रोल करना होगा। इसके लिए मैं इसे पहले हाफ कर लेता हूँ और अब इसका एक रोल बना लेना है। इसके लिए मैं इस रोल को ले रहा हूँ। इसे फोल्ड करने के बाद हमें इसे चिपकाना होगा ताकि ये बाद में लूज ना हो। इसके लिए मैं यहाँ पर फेविक्विक का यूज कर रहा हूँ। एक दो ड्रॉप काफ़ी है। अब ये परफेक्ट है हमारे एक्सपेरिमेंट के लिए और हमारी carbide candle के लिए। अब हमें इसे इसके अंदर कुछ इस तरीके से लगाना है। यहाँ पर भी मैं फेविक्विक का यूज कर रहा हूँ। आप इसकी जगह ग्लूगन का यूज कर सकते हैं, वो ज़्यादा सेफ रहेगा, क्योंकि मैंने अभी इसको इंस्टेंट करने के लिए आपको बता दिया है। अभी जो फोम का टुकड़ा है मैं इसे इस नोज़ल के अंदर लगाऊंगा। इससे ये होगा कि जो फ्लेम है वो इस बॉटल के अंदर नहीं जाएगी और अंदर से गैस जो है वो आसानी से बाहर आ सकेगी। देखते हैं, ये एक सेफ्टी पर्पज़ के लिए है। दोस्तों, इसके अंदर मैंने पानी डाल लिया है और अब हमें इसके अंदर डालना होगा एक carbide का छोटा टुकड़ा, ठीक है। उसके बाद मैं इसे इसके ऊपर इस तरह से लगा दूंगा। ध्यान रहे कि जो आप कंटेनर ले रहे हो प्लास्टिक का हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एयर टाइट होना चाहिए। और अब मैं इसे जलाने वाला हूँ, तो मैं थोड़ा सा पीछे हो जाता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा डेंजरस हो सकता है।
आई थिंक जो गैस है वो कम बन रही है, हमें थोड़ा सा और carbide डालना होगा। मैं इस carbide को फिर से डाल रहा हूँ और अब देखते हैं गैस कितनी बनती है और हमारे जो लैंप है कैसा चलता है। तो यार ये लैंप परफेक्टली काम कर रहा है, आप देख सकते हो कि कितना अच्छी तरह से जल रहा है। एक बार लाइट बंद करते हैं फिर देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है और अंधेरे में अच्छी तरह से रोशनी फैला रहा है। इसमें केवल एक ही दिक्कत होती है कि अगर गलती से फ्लेम जो है नीचे सिलेंडर में चली गई तो ये कंटेनर को ब्लास्ट कर देता है। खैर ऐसा नहीं होगा क्योंकि हमने इसे रोकने के लिए फोम लगाया हुआ है इस नोज़ल के अंदर। एक और चीज़ का ध्यान रखें कि बिल्कुल भी लीकेज नहीं होना चाहिए आपके इस कंटेनर के अंदर या इस नोज़ल के जॉइंट के यहाँ पर, वरना ये ब्लास्ट हो सकता है। बाकी कोई ज़्यादा खतरे वाली बात नहीं होती है, ये बहुत ज़्यादा सिंपल है बनाने में भी और चलाने में भी। इसके साथ आपको एक और चीज़ बता दूं कि इसका प्रेशर जो है हमेशा थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, प्रेशर कम नहीं होना चाहिए। और आप जब इसको देख ही चुके हो तो मैं आपको बता दूं, यह है एक carbide candle जो कि इसके बाद आपको इस चैनल के ऊपर देखने को मिलेगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं इसी तरीके की वीडियोस इस चैनल के ऊपर बनाते रहता हूँ, जो कि थोड़ी इंटरेस्टिंग भी होती है और थोड़ी सी अमेजिंग भी होती है। तो एक बार लाइट चालू कर लेते हैं। दोस्तों calcium carbide से रिलेटेड हमारे चैनल के ऊपर एक पूरी प्लेलिस्ट है जहाँ पर calcium carbide से रिलेटेड सारे एक्सपेरिमेंट और सभी वीडियोस आपको मिल जाएगी और इन फ्यूचर जो वीडियोस आएगी वो भी आपको वहीं पर मिलेगी। तो यार इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा अगर आपको हमारी जो आगे की वीडियो है वो देखनी हो तो। और ये जो carbide candle की जो सेकंड वीडियोस है वो भी आपको वहीं पर मिलेगी बहुत जल्दी। तो यार जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कर लीजिए। अब जानते हैं कि हमें carbide lamp की ज़रूरत क्यों पड़ी। पहले जो गाड़ियाँ हुआ करती थी उनमें किसी तरीके की कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं हुआ करती थी और रोशनी के लिए यूज किए जाते थे इन carbide लैंप्स का, क्योंकि इसका जो फ्यूल है वो एक ठोस पत्थर जैसा होता है जिसे ना तो गिरने की दिक्कत होती है और ना ही किसी सेफ कंटेनर में रखने की। बस आप उसको किसी थैले झोले में कैसे रख के चल सकते हो और उसका यूज़ कर सकते हो रोशनी के लिए। तो ये काफ़ी ज़्यादा ईजी हो गया था उनके लिए यूज़ करना। तो यही कारण था कि उन्होंने carbide lamp को बनाया था। लेकिन वो वीडियो भी मैं आपको बताऊंगा कि पहले जो गाड़ियाँ होती थी उनमें किस तरह के carbide लैंप्स लगा करते थे। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पर मैं इसी तरीके के कुछ अमेजिंग एक्सपेरिमेंट ट्राई करूंगा, कुछ अमेजिंग वीडियोस आपके लिए लेके आऊँगा जिन्हें देखकर आपको अच्छा भी लगेगा, कुछ सीखने को मिलेगा और कुछ आपका दिमाग भी तेज होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना और अपना को ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।